हेलो दोस्तों, स्टडी विथ नितेश में आपका स्वागत है। आज भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का मैं पार्ट सिक्स पढ़ाने जा रहा हूँ आपको, और ये पार्ट सिक्स लास्ट होगा जो नाइनटीन फोर्टी एट तक का मैं बताऊंगा, जब से कांग्रेस सेशन स्टार्ट हुआ था, आफ्टर इंडिपेंडेंट से बिफोर इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट तक का मैं बताऊंगा <clears throat> इस सेशन के बारे में। तो आज चलिए अब, अब जानकारी लेते हैं फोर्टी फोर्थ अधिवेशन के बारे में, जो कि लाहौर में हुआ था, और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट हो जाता है। नाइनटीन ट्वेंटी नाइन में हुआ था लाहौर में अधिवेशन ये। इसके अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू जी थे। इसमें पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया गया था। पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित कर दिया गया था कब? फोर्टी फोर्थ अधिवेशन लाहौर में थर्टी वन दिसंबर नाइनटीन ट्वेंटी सिक्स को। नाइनटीन थर्टी में कांग्रेस का कोई अधिवेशन नहीं हुआ था, नाइनटीन थर्टी में नहीं हुआ था। आपको आगे चल के मैं ये भी बताऊंगा जो थर्टी फाइव में भी नहीं हुआ था। तो पूर्ण स्वाधीनता दिवस, पूर्ण स्वराज दिवस जो हम मनाते हैं वो छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ तीस को मनाते हैं। छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ तीस से मनाना स्टार्ट किए हैं। तो ये फोर्टी फोर्थ इम्पोर्टेंट इसलिए हो जाता है कि पूर्ण स्वराज का जो है प्रस्ताव पारित किया गया था जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। अब आते हैं फोर्टी फाइव फिफ्थ अधिवेशन जो कराची में हुआ था नाइनटीन थर्टी वन में। ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है क्योंकि इसके अध्यक्ष जो थे हमारे सरदार वल्लभ भाई पटेल, जो आयरन मैन के नाम से जाने जाते हैं, तो सरदार वल्लभ भाई पटेल जी थे। इसमें मूल अधिकारों की मांग शामिल की गई थी। इसमें मूल अधिकारों की मांग जो है शामिल की गई की गई थी। प्रस्ताव बनाया किसने? प्रस्ताव जो मूल अधिकार का जो प्रस्ताव था वो जवाहरलाल नेहरू जी ने बनाया था। जवाहरलाल नेहरू जी ने बनाया था। आर्थिक नीति से संबंधित एक प्रस्ताव रखा गया इसी अधिवेशन में, और गांधी जी को प्रतिनिधि के रूप में गोलमेल सम्मेलन के लिए नामित किया गया। आपको पता होगा जो कांग्रेस फर्स्ट और थर्ड जो गोलमेल सम्मेलन था उसको बायकॉट किया था, सिर्फ सेकेंड को पार्टिसिपेट किए थे, उसमें गांधी जी सिर्फ गए थे। गांधी मर सकते हैं पर गांधीवादी नहीं, इसी अधिवेशन में फोर्टी फिफ्थ अधिवेशन कराची में गांधी जी के द्वारा ही कहा गया था। क्या कहा गया था? गांधी मर सकते हैं पर गांधीवादी नहीं। गांधी इरविन समझौता की भी स्वीकृति इसी में मिली थी, गांधी इरविन। तो इसलिए फोर्टी फिफ्थ अधिवेशन जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट हो जाता है। फोर्टी एट्थ अधिवेशन में आते हैं जो कि बॉम्बे में हुआ था नाइनटीन थर्टी फोर में।
इसके अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी इसके अध्यक्ष थे। 1934 बॉम्बे में जब अधिवेशन हुआ था। कांग्रेस समाजवादी पार्टी की स्थापना हुई थी इसी में। कांग्रेस समाजवादी पार्टी की स्थापना 1934 में राजेंद्र प्रसाद के अध्यक्षता में हुई थी। अखिल भारतीय खादी ग्रामोद्योग की स्थापना, अखिल भारतीय खादी ग्रामोद्योग की स्थापना हुई थी। इसके अध्यक्ष गांधी जी थे और मंत्री जो थे इसके श्री कृष्ण दास। अखिल भारतीय चरखा संघ, अखिल भारतीय चरखा संघ की स्थापना फोर्टी एथ अधिवेशन बम्बई में हुई थी, जिसके अध्यक्ष महात्मा गांधी जी थे और मंत्री जवाहरलाल नेहरू जी थे। यह अधिवेशन कांग्रेस के स्वर्ण जयंती के रूप में मनाया जाता है। इस अधिवेशन को कांग्रेस का स्वर्ण जयंती के रूप में मनाया जाता है। इस अधिवेशन में एक और कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का गठन हुआ था 1934 में। किसके द्वारा हुआ था? जयप्रकाश नारायण, जयप्रकाश नारायण और आचार्य नरेंद्र देव के द्वारा। जयप्रकाश नारायण और आचार्य नरेंद्र देव के द्वारा कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का गठन हुआ था और कांग्रेस समाजवादी पार्टी की भी स्थापना हुई थी। अब आते हैं जो पचासवां अधिवेशन था, जो फैजपुर में हुआ था, फैजपुर बंगाल में हुआ था 1934 में। अध्यक्ष इसके जवाहरलाल नेहरू जी थे। दोस्तों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा गया है। जो पहली बार कांग्रेस का अधिवेशन एक गांव में, जो कि विलेज में हुआ है, वो कहाँ हुआ था? फैजपुर, जिसके अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू जी थे। एक थर्टीन सूत्रीय अस्थायी कृषि कार्यक्रम घोषित हुआ था। एक कार्यक्रम था जो कि तेरह सूत्रीय था, है ना, वो इसी अधिवेशन में घोषणा किया गया था, जो किसानों से रिलेटेड था, कृषि कार्यक्रम से रिलेटेड था। तो पहली बार गांव में जो हुआ था, गांव में अधिवेशन हुआ था, ये फैजपुर बंगाल में हुआ था, जिसके अध्यक्ष 1934 सेवन में पचासवां, जिसके अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू जी थे। अब दोस्तों आते हैं इक्या इक्यावन जो अधिवेशन हुआ था उसके बारे में जानकारी लेते हैं। 51 अधिवेशन हुआ था हरिपुरा गुजरात में। हरिपुरा गुजरात में हुआ था 1938 में। इसके अध्यक्ष थे सुभाष चंद्र बोस जी। कौन थे? सुभाष चंद्र बोस। राष्ट्रीय नियोजन समिति का गठन इसी में हुआ था। राष्ट्रीय नियोजन समिति का गठन हुआ था, जिसके अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू जी को बनाया गया था। इसमें सुभाष चंद्र बोस जी ने कहा था, रोमन लिपि लागू करने की वकालत की थी। रोमन लिपि जो अभी हम लोग भी लागू हो चुकी है, जो हम लोग लिखते हैं रोमन लिपि one two three four five six, वो बोस जी हरिपुरा में बोले थे, जो इसको वकालत किया था, जिसको लागू किया जाए।
भारत की स्वतंत्रता में राजवाड़ों को भी शामिल किया। राजवाड़ों का मतलब होता है जो राजा रजवाड़े होते थे हमारे, जो कि आपको ज़्यादातर इधर सिंधिया परिवार हो गया, अभी रिसेंटली आप देख सकते हैं, है ना, सचिन पायलट का हो गया, बहुत सारे ऐसे हैं राज्य रजवाड़े जो कि मध्य प्रदेश में है, राजस्थान में है, काफ़ी जगह हैं इस तरह के थे, तो उसको भी इसमें शामिल किया गया था हरिपुरा में। अब आते हैं 52 अधिवेशन जो कि त्रिपुरी मध्य प्रदेश जबलपुर में हुआ था। त्रिपुरी मध्य प्रदेश जबलपुर में हुआ था। त्रिपुरी जगह का नाम है जो कि जबलपुर में है और वो मध्य प्रदेश स्टेट में है 1939 में। तो ये लगातार 38 39 में सुभाष चंद्र बोस जी को ही अध्यक्ष बनाया गया था। अब इसमें एक ये ट्रेजिडी हुई थी जो गांधी जी के जो प्रतिनिधि थे पट्टाभी सीतारमैया और दूसरे तरफ से सुभाष चंद्र बोस जी थे जो कि कांग्रेस की तरफ से थे और गांधी जी का अलग सीतारमैया जी थे। तो जब वोटिंग हुई तो गांधी जी का कहना ये था जो सीतारमैया बनेंगे, है ना, पट्टाभी सीतारमैया बनेंगे अध्यक्ष, लेकिन बाकी लोगों का कहना था जो सुभाष चंद्र बोस बनेंगे। तो दोनों में एक वोटिंग हो गया, इलेक्शन हो गया, जिसमें सुभाष चंद्र बोस जी जीत गए और सीतारमैया जी हार गए और ये गांधी जी को बहुत ही बुरा लगा, है ना। तो गांधी जी ने गांधी जी से विवाद हो गया, बन तो गए थे अध्यक्ष कौन, सुभाष चंद्र बोस जी, लेकिन गांधी जी से विवाद होने के बाद उन्होंने क्या किया, इस्तीफा दे दिया। गांधी जी से विवाद हुआ तो उन्होंने इस्तीफा दे दिया और फॉरवर्ड ब्लॉक फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की। बाद में अध्यक्षता जब सुभाष चंद्र बोस जब रिजाइन दे दिए तो इसके अध्यक्ष जो है राजेंद्र प्रसाद जी को बनाया गया, जो हमारे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद पहले प्रेसिडेंट थे, उनको बनाया गया। तो इसका एक क्वेश्चन बहुत ही आता है जो 1939 में सुभाष चंद्र बोस के कांग्रेस अध्यक्ष पद से त्यागपत्र देने के बाद कौन पार्टी के अध्यक्ष बने, तो राजेंद्र प्रसाद जी को बनाया गया था, सीतारमैया को उस समय भी नहीं बनाया गया था। अब आते हैं फिफ्टी थर्ड अधिवेशन। ये अधिवेशन रामगढ़ महाराष्ट्र में हुआ था 1940 में, रामगढ़ महाराष्ट्र में 1940 में। इसके अध्यक्ष जो थे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जी थे। कौन थे? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जी थे। इसमें प्रपोजल दिया गया था, भारत छोड़ो आंदोलन प्रस्ताव रखा गया था, जो प्रपोजल था भारत छोड़ो आंदोलन, proposal of quit India movement. Quit India movement जो है फिफ्टी थर्ड रामगढ़ अधिवेशन महाराष्ट्र में 1940 में रखा गया था, जिसके अध्यक्ष मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जी थे। फिफ्टी फोर्थ अधिवेशन जो कि मेरठ में हुआ था 1946 में, 1946 में हुआ था, जिसके अध्यक्ष थे जे बी कृपलानी। जिसके अध्यक्ष कौन थे? जे बी कृपलानी। जवाहरलाल नेहरू ने नवंबर में इस्तीफा दे दिया। जवाहरलाल नेहरू ने नवंबर में क्या किया था? इस्तीफा दे दिया। अंततः कृपलानी को अध्यक्ष बनाए गए, इसलिए कृपलानी जी को अध्यक्ष बनाए गए। स्वतंत्रता प्राप्ति तक कृपलानी ही कांग्रेस के अध्यक्ष रहे। जब तक स्वतंत्रता नहीं मिल जाती, मिल गया था, तब तक जो थे हमारे कृपलानी, जे बी कृपलानी ही क्या थे, अध्यक्ष थे कांग्रेस के। अब एक क्वेश्चन ये आता है जो नवंबर 1947 में इस्तीफा दिया, अतः डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद अध्यक्ष बने। अब जे बी कृपलानी जी 1947 नवंबर में इस्तीफा दे दिए और राजेंद्र प्रसाद को अध्यक्ष बनाया गया था। फिफ्टी फिफ्थ अधिवेशन जो हुआ था आफ्टर इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट के बाद 1948 में ये जयपुर में हुआ था और ये आखिरी मतलब इंडिपेंडेंट के बाद जो है पहला अधिवेशन जो है जयपुर में राजस्थान में हुआ था, जिसके अध्यक्ष पी सीता रमैया, पी सीतारमैया को बनाया गया है ना, पट्टा भाई, बी पट्टा भाई सीतारमैया को बनाया गया था। अब इसमें एक चीज़ आता है, जे बी पी समिति, समिति 1948-49 में किस उद्देश्य के लिए बनाई गई थी? तो ये है भाषा के, भाषा के आधार पे, भाषा के आधार पर नए राज्यों की स्थापना की गई थी।
Good evening ma'am. Yes ma'am.
भाषा के आधार पर जो है नए राज्यों की स्थापना हुई थी। अब यहाँ पे जेबीपी समिति के बारे में आपको बताना, बता रहा हूँ, जो 1948 टू 49 में भाषा के आधार पर नए राज्यों की स्थापना के लिए बनाई गई थी। इसमें तीन सदस्य, जेबीपी का मतलब होता है जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल और पट्टा भाई सीतारमैया, ये खुद ही अपने तीनों के नाम से जेबीपी समिति बनाया गया था। इस समिति ने भाषा के आधार पर राज्य का प्रस्ताव नकार दिया था, है ना। इसमें क्या था, भाषा के आधार पर राज्यों का बंटवारा होनी चाहिए, तो इस समिति ने क्या किया था, नकार दिया था, जो नहीं होगी, ऐसा कुछ नहीं होगी। जेबीपी समिति इसलिए बताया जाता है जवाहरलाल नेहरू, और जे से वी से हो गया वल्लभ भाई पटेल और पी से पट्टा भाई सीतारमैया। 1935 में कांग्रेस का कोई अधिवेशन नहीं हुआ था, 1930 में भी नहीं हुआ था और 35 में भी नहीं हुआ था। अबुल कलाम आज़ाद सबसे लंबे समय तक कांग्रेस के अध्यक्ष रहे, 1940 से लेकर के 45 तक सबसे लंबे समय तक रहे थे अध्यक्ष और सबसे कम एज के 35 इयर्स ओल्ड कांग्रेस प्रेसिडेंट। अब वायसराय का कुछ कथन था जो कि कुछ कुछ जो बड़े विद्वान थे वो ये बोल गए थे कांग्रेस के बारे में, जो वायसराय कर्जन ने ये बोला था जो मौत की अंतिम घड़ियां गिन रही है कांग्रेस। अब लाला लाजपत राय बोले थे कांग्रेस लॉर्ड डफरिन के दिमाग की उपज है। लाला लाजपत राय ने बोले थे कि कांग्रेस जो है लॉर्ड डफरिन के दिमाग की उपज है, इसको दोस्तों याद रखना। बंकिम चंद्र चटर्जी कांग्रेस के लोग पदों के भूखे हैं, उनका कहना ये था जो कांग्रेस के लोग जो हैं वो पदों के भूखे हैं। और तिलक वर्ष भर, वर्ष में एक बार मेढक की तरह टर्राने से कुछ नहीं मिलेगा, ये मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ। तो ये तिलक जी थे। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें आप याद रखेंगे, काफ़ी बार क्वेश्चन में पूछे जाते हैं। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा? आप इसे Subscribe करें, लाइक करें और Share करें। और ये कांग्रेस सेशन यहीं पे ख़त्म होता है। आप ज़रूर वन से लेकर के सिक्स जो मेरा पार्ट है इसको आप देखेंगे तो आपको बहुत ही कुछ नया रोचक जानकारी मिलेगी और कोई भी कंपटीशन एग्ज़ाम के लिए एक भी क्वेश्चन आपका नहीं छूटेगा। ज़्यादा से ज़्यादा जितना हो सके मैं उतना इसमें कंटेंट दिया हूँ। तो thank you very much, like subscribe कीजिए।